Hello friends, this is Chetan. Recently China ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है, इतना बड़ा कदम कि जो भारत सहित पूरे विश्व को प्रभावित करेगा। एक्चुअली हुआ ये कि China अपने national security interest के चलते gallium और germanium के प्रोडक्ट के export पर प्रतिबंध लगाएगा। इससे वैश्विक बाजार को बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि चीन दुर्लभ खनिजों का उत्पादन करने वाला प्रमुख देश है। उसने ऐसा क्यों किया, भारत पर इसका क्या इम्पेक्ट पड़ेगा, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले समझते हैं कि ये gallium और germanium क्या है। आप germanium को देखिए, ये कुछ इस तरह का दिखाई देता है। ये एक तरह का रासायनिक तत्व है। इसका स्थान आवर्त सारणी में उसी वर्ग में है जिसमें सीसा और टिन आता है। यह तत्व पृथ्वी पर बड़ी अल्प मात्रा में पाया जाता है। साधारणतः यहाँ जस्ते के खनिजों के साथ मिला हुआ मिलता है या फिर खनिजों को जलाने पर जो राख बच जाती है उससे हमें germanium ऑक्साइड प्राप्त होता है। चीन विश्व का लगभग 60% germanium का प्रोडक्शन करता है। इसके अलावा Canada, Finland, Russia and United State अन्य प्रोड्यूसर कंट्रीज हैं। वहीं gallium की बात करें तो ये भी कुछ germanium जैसा ही दिखाई देता है। आप इन्हें यहाँ देख सकते हैं। gallium भी एक रासायनिक तत्व है, यहाँ प्रकृति में शुद्ध रूप से नहीं मिलता, लेकिन इसके यौगिक बॉक्साइट और जिंक के खनिजों से प्राप्त किए जाते हैं। यहाँ शुद्ध रूप से एक मुलायम और चमकीली धातु है और इसका मेनली यूज semiconductor के लिए किया जाता है। China वर्ल्ड का 80% प्रोड्यूस करता है। वहीं इसके अलावा कुछ यूरोप के देश और जापान भी इसका प्रोडक्शन करते हैं। इन दोनों इंफॉर्मेशन से ये बातें तो पता चलती है कि China gallium और germanium का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि germanium और gallium का यूज किसमें होता है। इन धातुओं का उपयोग उच्च गति वाले computer chips, defence and renewable energy के क्षेत्रों में किया जाता है। germanium फाइबर ऑप्टिकल केबल के लिए महत्वपूर्ण है और इसका यूज प्लास्टिक के साथ-साथ इंफ्रारेड वेब्स के लिए भी किया जाता है। इन तत्वों के कुछ मिलिट्री एप्लीकेशंस भी हैं, जैसे कि नाइट विजन बनाना, उपग्रह के इमेजरी सेंसर के लिए। इतना ही नहीं, लो कार्बन टेक्नोलॉजी के लिए भी इसका यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल सोलर सेल बनाने में। एक अन्य बात यह है कि ऐसा माना जाता है कि सिलिकॉन की बजाय gallium से बने अर्धचालक यानी semiconductor उच्च आवृत्तियों पर काम कर सकते हैं और वे गर्मी प्रतिरोधी भी होते हैं। ये सिलिकॉन उपकरणों की तुलना में कम शोर पैदा करते हैं और विशेष तौर पर इनका use radar, radio communications devices, satellites and LED उपकरणों में किया जाता है। आप ये सोच रहे होंगे कि क्या चीन अकेला ही इन चीजों को प्रोड्यूस करता है या और भी कंट्रीज हैं। कुछ स्मॉल अमाउंट में gallium को जापान, रशिया और साउथ कोरिया भी प्रोड्यूस करते हैं। वहीं कुछ हिस्सा जर्मनी और कजाकिस्तान द्वारा भी उत्पादित किया जाता है। वहीं कनाडा, नॉर्थ अमेरिका का बिगेस्ट germanium प्रोड्यूसर है। आइए अब समझते हैं कि चीन के इस कदम का भारत पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। आप जानते होंगे कि भारत आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहा है। स्पेशली भारत का उद्देश्य ये है कि हम अपने डिफेंस सेक्टर में कैसे आत्मनिर्भरता हासिल कर पाएं, क्योंकि हमारी डिपेंडेंसी रूस के ऊपर ज्यादा है। ऐसे में रक्षा उपकरणों में gallium और germanium काफी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। ये धातुएं नाइट विजन कैमरे और जो हमारे फाइटर जेट हैं उनमें इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के रूप में इनका इस्तेमाल होता है। वहीं मिलिट्री इंटेलिजेंस के लिए हमारे बहुत सारे उपकरण सेंसर पर काम करते हैं। वहीं semiconductor industry भारत में एक सनराइज industry है जो पूरी तरह germanium और gallium पर बेस्ड है। ऐसे में अगर इन धातुओं की आपूर्ति रुकती है तो भारत की semiconductor industry शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगी। इन धातुओं का उपयोग इलेक्ट्रॉनिक्स industry में बड़े पैमाने पर किया जाता है। For example electric vehicle, mobile, computer और ड्रोन इस तरह के उदाहरण हैं। इन धातुओं का यूज बायोमेडिकल सेक्टर में बड़े पैमाने पर किया जाता है, जिसमें थर्मामीटर और फार्मास्यूटिकल्स industry में जो उपकरण काम आते हैं वो gallium और germanium से ही बनते हैं। आप ये भी जानते होंगे कि बायोटेक्नोलॉजी एक उभरती हुई तकनीक है और बायोमेडिकल सेक्टर में इसका बड़े पैमाने पर यूज किया जा रहा है। ऐसे में अगर gallium और germanium की आपूर्ति रुकती है तो इस सेक्टर पर बड़ा प्रभाव देखने को मिलेगा। इसका एक यूज स्पेस industry में किया जाता है, उपग्रह बनाने में, सेंसर बनाने में, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन में। ऐसे में अगर इन धातुओं की प्राप्ति हमें चीन से नहीं होती तो हमारी स्पेस industry का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। आप जानते होंगे कि भारत हाइड्रोजन जनरेशन पर काफी ध्यान दे रहा है। हाइड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए जिन उपकरणों का यूज किया जाता है उनको बनाने में भी gallium और germanium का बहुत बड़ा रोल है। वहीं भारत नवीकरणीय ऊर्जा की ओर अग्रसर हो रहा है, जिसमें सोलर सेल एक महत्वपूर्ण घटक है। ऐसे में अगर इन चीजों की आपूर्ति या इन चीजों की सप्लाई रुकती है तो भारत के नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य पीछे रह जाएंगे। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर चीन ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया। इसके दो मायने हैं। फर्स्ट, वो पश्चिमी देशों को ग्लोबल सप्लाई चेन से बाहर करना चाहता है ताकि चीन का वर्चस्व बना रहे। सेकंड रीजन भारत है। आप जानते होंगे कि भारत इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का नया ग्लोबल हब बनना चाहता है। भारत ये चाहता है कि विश्व में जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो भारत में आकर इन क्षेत्रों में इन्वेस्टमेंट करें। और ऐसा हो भी रहा है। कुछ दिन पहले ही एक घटना हुई थी कि ताइवान की गवर्नमेंट ने ये कहा था कि वो भारत में जो semiconductor industry में इन्वेस्ट करना चाहती है, ताकि भारत इन क्षेत्रों में मैन्युफैक्चरिंग हब बनने के तौर पर उभरे। कोविड के टाइम बहुत सारी कंपनियों ने चीन को छोड़ दिया था और वहां आसपास की कंट्रीज जैसे सिंगापुर, जापान और साउथ कोरिया में शिफ्ट हो गई थी। कुछ भारत में भी आई। इससे चीन के ईगो को बहुत बड़ा झटका लगा। इसलिए चीन की मंशा साफ है कि वहां इस क्षेत्र में किसी को आते नहीं देखना चाहता और वहां ऐसे कैसे कर सकता है, उसका सिंपल सा रीजन ये है कि आप ग्लोबल सप्लाई चेन को रोक दो, क्योंकि अभी हमने जस्ट ये पढ़ा कि चीन germanium और gallium का लगभग 60 से 80% प्रोड्यूसर है। सिंपल सी बात है, अगर China इन चीजों के लिए रॉ मटेरियल ही प्रोवाइड नहीं करेगा तो इन देशों में जो उभरती हुई प्रौद्योगिकी है वो कैसे स्टेब्लिश होगी। ऐसे में चीन का ये कदम भारत के भविष्य के लिए खतरा साबित हो सकता है, क्योंकि भारत अभी नई टेक्नोलॉजी जैसे information communication, clear technology, manufacturing supply chain, optical fibre, satellite, solar cell, camera, microscope lens और इंफ्रारेड नाइट विजन जैसे क्षेत्रों में इन्वेस्ट कर रहा है। इसलिए China ये बिल्कुल नहीं चाहता कि भारत उसका प्रतिद्वंदी बनकर सामने आए। शायद यही वजह है कि चीन ने इस खतरे को पहले ही भांप लिया। हालांकि ये रिस्ट्रिक्शंस 1 अगस्त से लागू होंगे, लेकिन भारत की ग्रोथ के लिए ये एक बहुत बड़ी बाधा है। फिर आज के हिंदुस्तान टाइम्स में एक आर्टिकल आया था जो इंडिया में बस ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड था। आप जानते होंगे कि भारत अब दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश है। इसमें सड़क परिवहन नेटवर्क सामाजिक आर्थिक प्रवाह की निरंतर आवाजाही के लिए एक जीवन रेखा प्रदान करता है। सौभाग्य से भारत के सड़क नेटवर्क में, जो दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा है, कुछ वर्षों के दौरान नाटकीय रूप से सुधार हुआ है। राष्ट्रीय राजमार्गों को बेहतर बनाने के लिए पहला बड़ा नीतिगत कदम राष्ट्रीय राजमार्ग विकास कार्यक्रम रहा, जिसका उद्देश्य भारत में चौड़े राजमार्ग और एक्सप्रेसवे को देश के चारों कोनों में विकसित करना था। इससे बड़ा अगला प्रोत्साहन 2017 में भारत सरकार द्वारा दिया गया, जिसे हम भारत माला परियोजना कहते हैं। लेकिन राइटर का ऐसा मानना है कि बस सिस्टम जितना अच्छे से काम करना चाहिए था वो नहीं कर रहा। मतलब उनका मानना है कि बस परिवहन सेवा को हमें आधुनिक बनाने की आवश्यकता है, खासकर लंबी दूरी के लिए। भारत में बस परिवहन आमतौर पर टूटे फूटे हैं। कई छोटे ऑपरेटर, स्टैंडर्ड सर्विसेज की कमी, हमारी अक्षमताएं और विसंगतियां हैं। हमारे नियमों में धुंधलापन है और वे एक दूसरे से ओवरलैप होते हैं। हमारा संविधान सड़क परिवहन को समवर्ती सूची में सूचीबद्ध करता है, लेकिन अधिकांश क्षेत्रों में यात्री परिवहन पर राज्य सरकार का एकाधिकार होता है। कई स्थानों पर तो ये हवाई अड्डों और रेलवे स्टेशनों के विपरीत विभिन्न बोर्डिंग और लैंडिंग पॉइंट से चलते हैं, जो हमेशा public services, online booking services, schedules से लेस नहीं होते। ऐसे में राइटर ने बस सर्विसेज को इफेक्टिव बनाने के लिए कुछ सॉल्यूशंस भी बताए हैं। फॉर एग्जांपल, हमें बस टर्मिनलों पर उचित पार्किंग सुविधाएं उपलब्ध करवानी है, वो भी सख्त प्रवर्तन के साथ। कई बार वाहनों को बेतरतीब तरीके से पार्क कर दिया जाता है, जिससे ट्रैफिक प्रॉब्लम बढ़ जाती है और एक्सीडेंट की दुर्घटनाएं भी बढ़ जाती है। हमें मेट्रो, रेलवे और हवाई सेवाओं के लिए स्पष्ट मल्टी लैंग्वेज साइनेज के साथ फीडर को भी लिंक करना होगा। हमें अमेरिका और यूरोप जैसे स्टैंडर्ड को फॉलो करना होगा। इन नेटवर्क्स में प्लानिंग और मॉनिटरिंग के लिए एक सेंटर डैशबोर्ड हो सकते हैं, जो एयर कंडीशनिंग, आरामदायक सीटें, wifi, power socket, safety equipment, अन्य सुविधाओं से लैस हो। फिर इन्होंने इन्वायरमेंट की भी बात की कि हमारे लिए पर्यावरण के अनुकूल बसें समय की मांग है, क्योंकि परिवहन क्षेत्र भारत में उत्सर्जन का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत है। वहीं हमें पर्यटन केंद्रों, अस्पतालों और अन्य स्थलों जैसे महत्वपूर्ण स्थानों के लिए फीडर सड़कों और डायरेक्शन इंडिकेटर्स की क्वालिटी में सुधार करने के लिए इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है। हमें बस सेवाओं को और अधिक व्यापक बनाना होगा, जिसमें वाहन की गुणवत्ता, रखरखाव, स्वच्छता और यात्री की सुरक्षा शामिल है। सेवा की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए नियमित निरीक्षण और ऑडिट को लागू करना, निर्बाध टिकटिंग और सूचना साझाकरण के माध्यम से परिवहन के अन्य साधनों के साथ बस सेवाओं के एकीकरण से यात्रियों को मदद पहुंचाना आदि शामिल है। प्रतिस्पर्धा आर्थिक विकास, व्यापक उपभोक्ता विकल्प और समग्र दक्षता का अनिवार्य आधार है। वर्तमान में सार्वजनिक परिवहन में अंतर्राज्यीय यात्रा करने के लिए आराम, सुरक्षा और स्पीड के लिए हवाई सेवाओं और ट्रेनों को देखना पड़ता है। अक्सर ये भी देखा जाता है कि त्योहारों और अन्य आपात स्थितियों के दौरान उड़ानों की कीमतें बढ़ा दी जाती है। ऐसे में लंबी दूरी के लिए कुशल, सुविधाजनक और सस्ती बस सेवाओं की शुरुआत यात्रियों को एक और विकल्प प्रदान करेगी और समग्र प्रतिस्पर्धा और पसंद को भी बढ़ाएगी। ये न सिर्फ कीमतों को कम करेगी बल्कि सेवाओं की गुणवत्ता में भी सुधार करेगी। यानी हमें पब्लिक इंटरेस्ट में हमारी बस सर्विसेज पर दोबारा सोचने की जरूरत है। मेंस में ट्रांसपोर्ट रिलेटेड अगर कोई सा क्वेश्चन आता है तो इन सॉल्यूशंस का यूज आप वहां कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की चीजें आपको किसी बुक्स में नहीं मिलेंगी। इसलिए आपकी कोशिश ये रहे कि इन पॉइंट्स को आप नोट डाउन भी कर लें। फिर आज के द हिंदू में यूसीसी से संबंधित यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड से संबंधित एक न्यूज आई थी कि झारखंड के जो गवर्नर ने उन्होंने एक बात कही। उन्होंने ये कहा कि ट्राइबल कम्युनिटीज को यूनिफॉर्म सिविल कोड से बाहर रखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि उन्हें अपने तरीके से जीने का हक है। आप लोग ये देखना कि यूसीसी ट्राइबल्स लाइफ को और उनके फंडामेंटल राइट्स को किस तरह प्रभावित करेगी, क्योंकि जब हम यूसीसी पर विचार करते हैं तो हमारा ज़्यादातर नज़रिया धर्म की ओर जाता है। हम हिंदू को देखते हैं, हम मुसलमान को देखते हैं, हम सिख को देखते हैं, हम ईसाई को देखते हैं, लेकिन भारत में हम आदिवासियों को कहीं ना कहीं भूल जाते हैं कि उनका भी एक अस्तित्व है, उनकी भी एक संस्कृति है जिसे संविधान ने संरक्षित करके रखा है। इसलिए समय ये है कि जब हम यूसीसी पर बात करें तो उनमें आदिवासी समूहों के हितों को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए। आप ये सोचिएगा जरूर कि अगर यूसीसी लाई जाती है तो इसका आदिवासियों के जीवन पर क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। फिर हिंदी न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया था जो मार्केट एंड मिडिल क्लास के रिलेशन को बता रहा था। आपने भी पढ़ा होगा, अगर आपने इसे नहीं पढ़ा तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप टेलीग्राम चैनल या ट्विटर से इसे पढ़ लें, क्योंकि आई थिंक पिछले साल या उससे एक साल पहले यूपीएससी के मेंस में यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आया था और ये आपके सिलेबस का भी हिस्सा है, इसलिए आपकी भी ड्यूटी बनती है कि इस तरह के आर्टिकल्स को आप पढ़ लें। इस आर्टिकल में ये बताया गया था कि आज व्यक्तियों पर उपभोक्तावाद हावी है। कपड़े, जूते, श्रृंगार सामग्री व्यक्ति की आवश्यकता बन गए हैं। जो वो खरीदते हैं उसमें वस्तु की गुणवत्ता तथा टिकाऊपन के स्थान पर वस्तु के रंग, रूप और आकार को अधिक प्राथमिकता देते हैं। व्यक्तियों में स्वदेशी उत्पाद के खरीदने की भावना का ज्यादा महत्व अब नहीं रहा। जो चीजें ज्यादा आकर्षक लगती हैं, जिन पर ज्यादा विज्ञापन आते हैं या तड़क भड़क वाले रंग रूप में उपलब्ध हैं, वो ज्यादा खरीदना पसंद करता है और विदेशी वस्तुएं इन चीजों में स्वदेशी वस्तुओं से आगे निकल जाती है। और इस क्षेत्र में ई कॉमर्स के अंतर्गत जो ऑनलाइन बिक्री होती है या ऑनलाइन खरीदारी की जाती है, उसने बाजार में बड़ी क्रांति ला दी और इस क्रांति का सबसे बड़ा भागीदार देश का मध्य वर्ग है, यानी मिडिल क्लास लोग हैं। शहरों में रहने वाले मिडिल क्लास लोग अपने कारोबार, अपनी सेवाओं और पेशेवर योग्यताओं से न केवल अपनी आय बढ़ा रहे हैं, बल्कि अपनी परचेसिंग पावर से उपभोक्ता बाजार को भी प्रभावित कर रहे हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान देने लायक ये है कि भारत में जो बाजार परिदृश्य बदला है उसके क्या कारण हैं, ये आप नोट डाउन कर लेना। राइटर ने तीन पॉइंट्स बताए हैं। फॉर एग्जाम्पल, देश में बढ़ती आबादी, तेजी से होता शहरीकरण और मध्य वर्ग का तेजी से बढ़ना। इन तीन कारणों ने भारत में उपभोक्ता बाजार परिदृश्य को पूरी तरह बदल कर रख दिया है। इसका मतलब ये है कि देश में बढ़ती जनसंख्या, बढ़ते मध्य वर्ग और उपभोक्ता बाजार के बीच सीधा संबंध है। यानी कि भारत में जैसे जैसे उद्योगीकरण, कारोबारी विकास और शहरीकरण बढ़ रहा है, वैसे वैसे देश का उपभोक्ता बाजार भी तेजी से बढ़ रहा है। इन कारणों के चलते भारत में आर्थिक गतिविधियां काफी तेज हुई हैं, जिससे देश ने काफी हद तक तरक्की की है। लेकिन इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं। फॉर एग्जाम्पल, वस्तु के उपभोग से स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभावों के प्रति अधिक जागरूकता आज आम उपभोक्ता में नजर नहीं आ रही। खाने पीने के उत्पादों में आज की पीढ़ी में जंक फूड पहली पसंद बनता जा रहा है। खाने पीने की चीजों में आर्टिफिशियल कलर और सुगंधों का उपयोग प्राकृतिक उत्पादों के नाम पर सिंथेटिक वस्तुओं के चलन जैसी बातें उसे अब अधिक प्रभावित नहीं करती। शराब, सिगरेट, तंबाकू आदि के आकर्षक और विज्ञापनों से इनके सेवन में भारी वृद्धि हुई है। इनके पैकेट्स पर अंकित वैधानिक चेतावनियों का इनका उपयोग करने वालों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यानी इससे व्यक्ति की भौतिकवादी प्रवृत्ति में वृद्धि हुई है। उसमें आवश्यकता से अधिक खरीदने की आदत बढ़ गई है और फाइनेंस की योजनाओं ने तो लोगों को इस तरह प्रभावित किया है कि अब उपभोक्ता अपनी पसंद की कार, स्कूटर, टीवी, फ्रिज आदि के लिए पैसे को जोड़ते नहीं हैं, बल्कि फाइनेंस करवा के उधार की जिंदगी जीने लगे हैं। यानी इस आर्टिकल में आपको दो चीजें विशेष रूप से दिखने लगी। फर्स्ट ये कि जो उपभोक्ता बाजार यानी कंज्यूमर मार्केट जो बदल रहा है उसके पीछे क्या-क्या कारण है। सेकंड, उसके नकारात्मक पहलू क्या-क्या हैं। इनको याद रखिएगा निबंध में और आपके इंडियन सोसाइटी के पेपर में यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावनाएं रहती हैं और अगर नहीं भी रहती तो इन पॉइंट्स का यूज आप वहां कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.